एक तो गर्मी और हब सुपर से हर दो घंटे बाद एक घंटे के लिए बिजली बंद पनी खरावी के नाम पर धरमपुरा, मुस्तफाबाद, उमर कोलूनी, बागणिया, राइवंट रोड, निश्टर कोलूनी के इलाकों में रात बारा बजे बत्ती गुल, अवाम बिलबिल उठे, लेस्को का शॉर्ट पॉल चार सो मेगा वाट तक पहाँच गया, दीगर का इलाकों मीवी बिजली तवील अर्से के लिए बंद साफपारी कमपनी स्केंडल एतसाब अदालत ने मुल्जिम राजा कमरुसरमा लाम और वज्जीम अजमल को मजी 13 रोज़ा जुडिशल डिमांड पर जेल भेज दिया, अदालत का मुल्जिमान को 11 सेप्टेंबर को दोबारा पेश करने का हुपूर एनने 178 के इलेक्शन में धांदली की गई गुलुकार इब्रालुल हक की दर्खास पर समात, अदालत ने दर्खास इलेक्शन कमिशन को भिजवाते हुए निप्टा दी, इलेक्शन कमिशन दर्खास गुजार को सुनकर कानून के मुताबिक फैसला करे हाई कोर्ट पाक भारत आभी तनाज़ा, दोनों मुलकों के दर्मियान मुजाकरात का पहला दौर आज होगा, पाकिस्तान ने भारत के दो हाईडरो पावर प्रोजेक्ट्स पर इतराज़ाद उठा रखे हैं, पाकिस्तानी इतराज़ाद पर भारती वफ्ट अपना मौकिफ पेश नहौर की मातहत अदालतों के मौसम गर्मा की तातीलाद खत्म केसिस की कौस लिस्ट अदालतों के बाहर आवेजा कर दी गई, दिला का चेहरी में भी काम मामूल के मताबिक होगा सिपाही मक्मूल हुसین जैसे बहादूर सपूत हमारा फक्र हैं, वजीर अला सरदार उस्मान बुजदार का भारती जेलों में, 40 साल कैद रहने वाले सिपाही मक्मूल हुसین के इंतकाल पर दुख और अफसोस का इधार सुभाई वजीर सहर डॉक्टर यास्मी राशित का महकमा प्राइमरी एड सेकेंडरी हल्थ का दौरा अफसरों से मुलाकात की, सेकेटरी अली बहादूर काजी ने ब्रीफिंग दी शेहर की उनासी हाई रिस्ट यूनियन कॉंसल्स में सादे पोलियो महिम का बाकाइद आगास, 225 टीम, 7,80,000 बच्चों को पोलियो के कत्रे पिलाए गए, पोलियो टीम्स की सिक्यूरिटी के मुनासिब इंतजामात किये गए हैं, डी सी लहौर ग्रीन टाउन में मामूली तेख कलामी पर होने वाला जगड़ा एक शक्स की जान ले गया, पोलिस ने मारे जाने वाले शेहजाद बुखारी की लाश, पोस्मोटम के लिए जिनास्पताल मुन्तकिल कर दी, मजीद तफ्दीश जारी LDA का अलाम इकबाल टाउन और जोहर टाउन में उपरेशन, अमला ने खेर कानूनी तामीर, शादी हौल और दिगर तजावसात में इसमार कर दी तैयारों की खराबी और दीगर तक्नीकी वजुहात, लहुर एर्पोर्ट पर पंदरा परवासे ताखीर का शिकार, पंदरा उडान ही ना भर सकी, मुसाफिर परिशान और सेशन कोट में कतल केस की पेशी पराई, मुल्जिम और मुदाई पार्टी के लोग उलच पड़े, बात मजीद भंडे से कबल वुकला ने बचाओ करवा दिया